अब ये वाला जो लेक्चर है इसके अंदर हम केस स्टडी पे ही काम करेंगे और t-test को देखेंगे कि t-test हमारा कैसे लगता है और किस तरीके से हम t-test को डिफरेंट लाइब्रेरीज को यूज़ करते हुए लगाते हैं। ये स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। मैं यहाँ पे t-test को ऐड करूँगा, टेस्ट t-test के ज़रिए अब हम काम करेंगे कि t-test होता क्या है और किस तरीके से t-test को हम लगाते हैं। t-test की तीन टाइप्स हैं, ठीक है, और one sample t-test है, इंडिपेंडेंट सैंपल t-test है और पेयर t-test है। मैंने आपको पहले भी बताया था। सो, पहले तो हम one sample t-test लगाते हैं। One sample t test, one sample t test के अंदर आप क्या करते हैं पहले वो देखेंगे और हम इस इस डेटा पे लगाएंगे import pandas as P D, import sorry import numpy as N P, और हम लगाएंगे जनाब मैटप्लॉटलिब भी कर लेते हैं, सीबॉर्न भी कर लेते हैं और साइपाई स्टैट्स में से स्टैट भी कर लेते हैं। So one sample t test मैं यहीं पे लगाऊंगा। हम डेटा लोड करते हैं, D F is equal to कोई भी एक डेटा लोड कर लेते हैं। मैं टिप्स का ही करता हूँ दोबारा से, ये आपको डेटा का पता चल गया है, कुछ इस तरीके से नज़र आता है, ठीक है। मैं ये one sample t-test को कॉपी करके एक नए ब्लॉक के अंदर भी डाल देता हूँ ताकि हमारे पास ये क्लियर रहे कि ये one sample t-test है, ठीक है, समथिंग लाइक दिस। अब ये डेटा है हमारा। one sample t-test किस पे लगना है? कॉन्टिन्यूस वेरिएबल पे, जो नॉर्मल होना ज़रूरी है, ठीक है। नॉर्मेलिटी के लिए हम क्या करते हैं, शपीरो विल्क टेस्ट पहले लगाते हैं या हम डेटा को ड्रॉ करके देख लेते हैं। सो, सबसे पहले एस एन एस डॉट हम यहाँ पे हिस्ट प्लॉट बनाते हैं, ठीक है, और सिंपली टोटल बिल के ऊपर हिस्ट प्लॉट बनाते हैं। हम देखते हैं कि डेटा नॉर्मल है कि नहीं, and it's it looks like normal data to me. लेकिन हम टेस्ट भी करेंगे, Shapiro Wilk test, Shapiro Wilk test to see the normal distribution of the data. तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपली शपीरो को हम इंपोर्ट करेंगे, या हम ऐसे भी कर सकते हैं स्टैट्स डॉट शपीरो, ठीक है, और यही हम टोटल बिल के ऊपर लगा देते हैं, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। और यहाँ पे इसकी जो वैल्यूज़ आती हैं उनको भी हम लिख लेते हैं, बल्कि ऐसे अगर लगाएं तो ये टेस्ट स्टैटिस्टिक है और दूसरी पी वैल्यू है। तो ये P value less than point zero five है, इसका मतलब क्या हुआ कि डेटा हमारा क्या है। चलें मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ कि यहाँ पे हम करेंगे statistic comma P is equal to this, print the results based on p value and if else conditions conditions.
अच्छा, यहाँ पे टोटल बिल को दिखाया जा रहा है कि data is not normally distributed. क्यों जी? क्योंकि डेटा जो है हमारा किस साइड पे जा रहा है, अगर आप चेक करें तो ये राइट साइड पे मूव कर रहा है, ठीक है। हम इसकी ह्यू, अ, सॉरी कर्टोसिस और जो हमारे पास स्क्यूनेस है उसको भी मेजर करके देख सकते हैं। डेटा तो हमारा डिस्ट्रीब्यूटेड नॉर्मली नहीं है, तो शपीरो टेस्ट हमें यह बताता है कि आपका डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है टोटल बिल का। लेकिन अगर मैं टिप पे इसको लगाऊं, टिप के ऊपर ये डेटा तो बिल्कुल ही नहीं मुझे नॉर्मल लग रहा, but I will see tip, ये भी डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, ठीक है। सो हमारे पास जो एक टिप्स का डेटा था इसको हम रिजेक्ट करते हैं यहाँ से, और यहाँ पे कोई और डेटा हम लेके आते हैं जो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड हो, वरना हम इसको भी कर सकते हैं but it will take time. तो मैं यहाँ पे टाइटैनिक का डेटा लाता हूँ। टाइटैनिक के डेटा में से एज का कॉलम जो है हम उसे लेते हैं which is kind of normally distributed. तो यहाँ से एज का कॉलम हमने ले लिया and here you go, data is normally distributed. अब एज के कॉलम को हम चेक करेंगे based on an other column, one sample t test लगा के, या एज का कॉलम जो है किसी म्यू के साथ। अब यहाँ पे मैं चेक करता हूँ कि क्या एज, हाइपोथेसिस ये है हमारा जो म्यू यानी कि मीन है, या हम कह सकते हैं, अ, जो पॉपुलेशन मीन है विच इज़ अराउंड 35, ठीक है। Is there any difference between ages of the sample data and mu? ये हमारा क्वेश्चन है कि म्यू जो है हमारा 35 ईयर्स का है, यानी कि हमारा जो मीन है पॉपुलेशन का वो 35 साल का है, तो क्या इसके डेटा में कोई फ़र्क है या नहीं? Let me see, it's not working. Okay, no, मुझे एक्सटेंशन करनी पड़ेगी। ओके, तो मैं यहाँ पे म्यू ही लिख देता हूँ। अब हमने क्या करना है, स्टैट्स लगा के t-test लगाना है, stats dot t test one sample on age, और हमने 30 लिख देना है, ठीक है। तो ये हमारे पास पी वैल्यू जो है वो नन आ रही है, और यहाँ पे भी डी एफ हमारे पास क्या आ रही है, नन आ रही है। रीज़न क्या है, क्या रीज़न हो, हो सकती है, सॉरी फॉर दैट, क्या रीज़न हो सकती है?
क्योंकि हमारे पास एज में नल वैल्यूज़ हैं, तो पहले हम नल वैल्यूज़ को यहाँ पे इम्प्यूट करते हैं, सही है, impute null values. So null values को हम कैसे निकालते हैं, डी एफ के बाद कोई भी एज में से इस तरीके से नल वैल्यूज़ को आप लें, फिल करें और यहाँ पे मीडियन लिख दें। मैं मीडियन के साथ नल वैल्यूज़ को इम्प्यूट करता हूँ। इसी तरीके से हम फेयर की भी कर लेते हैं, डी एफ के आगे फेयर, क्योंकि हमारे पास दो कॉलम है तो दोनों की कर लेते हैं ताकि हमारे पास जो डेटा है वो इसी तरीके से आ जाए। फेयर को भी मीडियन से कर दिया और हमने दूसरे को भी, ठीक है। अब देखते हैं हमारे पास क्या आता है इसका रिजल्ट। अगर फिर भी नन आता है, नहीं, अब ठीक हो गया। सो अब आप देख सकते हैं हमारे पास टेक्स्ट, टेस्ट स्टैटिस्टिक और बाकी भी हमारे पास चीज़ें जो हैं तीनों आ चुकी हैं। तो मैं यहाँ पे इसके पीछे जो हमारे पास वैल्यू होनी चाहिए मैं उनको लिखता हूँ, स्टैटिस्टिक कॉमा पी वैल्यू फिर कॉमा डी एफ, ये तीन वैल्यूज़ हमारे पास आती हैं। सो हम इसको देखते हैं, नहीं इसको लिखता हूँ degree of freedom, D O F कर लेता हूँ। तो ये हमारे पास तीन वैल्यू आती हैं। Print the results based on P value and if else condition. तो ये हमें डायरेक्टली बता देगा कि फ़र्क है कि नहीं। और ये मज़ा है गिटहब कोपायलट को यूज़ करने का कि आपके पास रिजल्ट्स कुछ इस तरीके से आ जाते हैं। लेट मी सी कि मसला कहाँ पे है। Not enough values to unpack, expected 3 got 2, degree of freedom नहीं होगा यहाँ पे। Now it's fine. So fail to reject null hypothesis, there is no significant difference between the groups, यानी कि 30 के आसपास वैल्यूज हैं, ठीक है। सो अगर मैं 30 की बजाय 40 लिख के देखूं कि 40 के साथ कंपेयर करो, देन देयर इज डिफरेंस। क्यों, रीज़न क्या है? अगर आप गौर करें तो हमारे पास जो डी एफ के बाद एज का मीन है ना, डॉट मीन, ये हमारे पास एग्जैक्टली 30 के करीब है। तो 30 और 30 में कोई फ़र्क नहीं होगा। 35 करना है तो उसमें शायद फ़र्क आ जाए, like this. So you can run this और वो बता रहा है कि reject null hypothesis, there is a significant difference between the groups, किसमें, एज में और दूसरे में। तो इस तरीके से आप वन सैंपल t-test लगा सकते हैं एज को नॉन वैल्यू के साथ कंपेयर करके। ठीक हो गया। अब हम लगाते हैं टू सैंपल t-test, और टू सैंपल t-test कैसे लगेगा, इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स का। ये दोनों इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स पे लगेंगे। इंडिपेंडेंट कौन कौन से हैं, यानी कि हमारे पास एज आ गया, ठीक है। हम अब, हमने अब क्या करना है, सेक्स यानी कि मेल और फीमेल की एज पे लगाना है, मेल की एज और फीमेल की एज, ठीक है। इस पे हम टेस्ट लगाते हैं। लेट्स रन, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ to that two sample independent t test.
ये कोई भी वैल्यू हो सकती है, म्यू की वैल्यू कोई नॉन वैल्यू होती है, अगर आपको नहीं भी पता आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, ठीक है। और हम ये लगाएंगे अगेन एज के ऊपर, age, let's run the same, uh, run the two sample t test on ages of male and female, क्योंकि दो ग्रुप का हम कंपेयर कर सकते हैं ना। सो उसके लिए हम क्या करेंगे, बेसिकली हम t-test को लगाएंगे सिंपली दो सैंपल जो हमारे पास हैं, यहाँ पे मैं लिख भी देता हूँ फ्रॉम टाइटैनिक। सो हमारे पास जब भी कोई टेस्ट हमने लगाना होता है तो हम सैंपल्स को ले आते हैं। से फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे या तो दोनों को सेपरेट कर लेंगे या हम t-test जो है डायरेक्टली भी लगा सकते हैं। So it's totally up to you कि आप किस तरीके से t-test जो है उसको लगाएंगे, राइट। सो यहाँ पे हम क्या करते हैं, अब हमने stats dot t test independent, ठीक है, ये हमने लिख दिया। इसके बाद हमने यहाँ पे अब दो वैल्यूज देती हैं, देनी है ए और बी, और ये हम पे डिपेंड करता है कि हम किस तरीके से वो ए और बी दे सकते हैं, ठीक है। Let's try in a way कि क्या हम उस तरीके से भी वैल्यूज दे सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे, अ, डी एफ के अंदर जो एज है इसकी वैल्यू को अगर हम टिल्डा के साथ यूज़ करें तो maybe we can write this down, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि शायद चले ही ना, मेरा टिल्डा ही गवाच गया, कीबोर्ड भी ना जब तक, यस इट्स हियर। सो यहाँ पे हम कर लेते हैं डी एफ के अंदर सेक्स, लेट्स सी, मुझे नहीं लगता चलेगा, and I was right. Reason क्या है, अब हमने मेल की एज और फीमेल की एजेस जो हैं इन दोनों को सेपरेट करके कॉमा के साथ लिखना है, and then it will be working fine, ठीक है। कैसे लिखना है, अब हमें मेल और फीमेल की एज को सेपरेट करना होगा, और उन दोनों की एज को सेपरेट कैसे कर सकते हैं, यू नो दैट। और उसके लिए आपने एज के वेरिएबल के बेस पे आपने सेक्स के वेरिएबल को सेपरेट करना है, ठीक है, जिसमें आप ग्रुप बाय का फंक्शन भी लगा सकते हैं और डिफरेंट किस्म की लाइब्रेरीज को यूज़ करके भी आप उसको, अ, निकाल के लेके आ सकते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको? चलें मैं आपको बताता हूँ आप कैसे लगेगा ये काम। इस पे हम लग-, लगाते हैं age underscore male is equal to, हम उसके अंदर डी एफ के अंदर से पूरी की पूरी वैल्यू निकाल लेंगे। डी एफ जिसके अंदर डी एफ में जो सेक्स है उसकी वैल्यू हो इज इक्वल टू मेल, ठीक है। इस तरीके से हम निकालेंगे और उसका सिर्फ एज का कॉलम हमने निकालना है। This is how we will separate for age male and age female, ठीक है। इस तरीके से हम दोनों का डेटा जो है वो निकाल लेंगे, मेल का भी और फीमेल का भी। तो यहाँ पे हम निकालते हैं जनाब डी एफ के अंदर जब डी एफ की सेक्स का जो वैल्यू है इज इक्वल टू है वो फीमेल के, देन उसमें से सिर्फ एज निकाल लो, ठीक है। एज निकालने के बाद हम क्या करेंगे, अब हमारे पास जो age male and age female आ गया इसको हम यहाँ पे लिखेंगे राइट हियर। कैसे, age underscore male comma age underscore female, ये दोनों लिख ली हैं। अब इसको रन करके देखते हैं कि हमारे पास क्या रिजल्ट आता है। हेयर यू गो, ये आपके पास पी वैल्यू आ गई है और पी वैल्यू आपको बताती है कि आपका जो डिफरेंस है वो दोनों की एज का फ़र्क जो है यहाँ पे आ रहा है। अब इसको मैं फर्दर और भी अच्छे से लिखता हूँ, statistic comma P is equal to this, और हम, हम अब हम लिखते हैं यहाँ पे print the results based on if else condition. This is my favourite thing, ठीक है। अब यहाँ पे there is a significant difference between, अब यहाँ पे मैं इसको मीनिंगफुल लिखने वाला हूँ, ages of male and female passengers of Titanic, ठीक है। अब हमने इसको मीनिंगफुल बना के लिखना है। रीज़न क्या है, जब आप मीनिंगफुल लिखते हैं ना तो आपके सामने चीज़ें और भी खुल के सामने आती हैं and people can actually understand कि आपने लिखा क्या है। आ जा भाई, नहीं है ना, समटाइम्स इट टेक्स टाइम, उसको वो लफ्ज़ बनाने में फ़र्क पता चल रहा है। तो मैं यहाँ पे खुद से लिख देता हूँ print fail to reject null hypothesis there is not any difference between any differences between ages of female and male passengers, ठीक है जी, रन। सो जनाब यहाँ पे reject null hypothesis, there is a significant difference between ages of male and female based on the P value. P value आपके पास कितनी है, आप यहाँ पे पी वैल्यू को भी प्रिंट कर सकते हैं if you want to print that one. यहाँ पे इस तरीके से आप लिख सकते हैं। सो ये आपके पास पी वैल्यू भी आ जाएगी and then you can actually print it.
यहाँ पे एफ स्ट्रिंग लगानी है, नाउ इट्स फाइन, ठीक है जी। तो ये आपके पास पी वैल्यू आ जाएगी और यहाँ पे भी पी वैल्यू मैं लगा देता हूँ ताकि आपके पास पी वैल्यू भी प्रिंट हो whenever you do something like this. तो एफ स्ट्रिंग को मैं यूज़ कर रहा हूँ अगेन, ओके। तो ये आपके पास two sample independent t test आ गया, ठीक है। इसके अलावा अगर आप बिफोर एंड आफ्टर कोई चीज़ मेजर करते हैं तो वो रिलेशनल t-test आ जाएगा, जिसकी एग्जांपल आपको स्पेसिफिक डेटा सेट्स में मिलेगी, लेकिन आपको स्पेसिफिकली यहाँ पे नहीं मिलेगी। अब आप सोच रहे होंगे कि टू सैम्पल t-test जब हमने लगाया तो क्यों हमने मेल और फीमेल की एज पे लगाया, क्यों नहीं हमने इसको किसी और चीज़ पे लगाया। लाइक मैंने ऐसा क्यों नहीं किया कि जहाँ पे हमारे पास तीन वैल्यू हैं, से फॉर एग्जांपल क्लास है फर्स्ट सेकंड थर्ड, इस पे क्यों नहीं लगा? वो इस वजह से नहीं लगा because we can not compare three groups. जब दो का मीन कंपेयर करना है then we put t-test, तीन का करना है तो अनोवा लगेगा, और अनोवा कहाँ पे लगेगा? फर्स्ट सेकंड और थर्ड क्लास के ऊपर। समझ आ गई बात की? अब यहाँ पे हम अनोवा लगा के देख सकते हैं। अब हम अनोवा लगाएंगे क्योंकि हमने अब तीन क्लासेस के ऊपर जो टेस्ट करना होता है उसके लिए आपको अनोवा लगाना।